अपने बयानों को लेकर अक्सर चर्चा में रहने वाले घोसी लोकसभा सीट से बीजेपी के सांसद हरिनारायण राजभर हैं। आज उन्होंने राम मंदिर को लेकर एक बार फिर बयान दिया है। हम उनसे बात करेंगे कि उनका राम मंदिर निर्माण को लेकर क्या कहना है। राजभर जी, क्या कहना चाहते हैं राम मंदिर निर्माण को लेकर?
जी। राम मंदिर निर्माण की दृष्टि ये है कि हम लोग तो जब से पैदा हुए तब से निर्माण की प्रक्रिया चल रही है, करीब सैकड़ों वर्षों से मुकदमे चल रहे हैं। हमा हमारा यही मानना है कि यहाँ बाबर की जन्मभूमि तो है नहीं, यहाँ श्री रामचंद्र की जन्मभूमि है। यहाँ भारत के लोग उस आस्था से जुड़े हुए हैं। राम मंदिर की निर्माण की बात करते आ रहे हैं, मगर मैं देख रहा हूँ कि कभी कोर्ट में कभी सरकार में ये जो है लंबित किया जा रहा है, उलझाया जा रहा है। सच बात तो ये है कि जब 1992 में विवादित ढांचा के रूप में जो जगह थी उसको इस देश की जनता इकट्ठा होकर के समाप्त कर दिया। न कोर्ट से परमिशन लिया, न हाई कोर्ट से परमिशन लिया, सुप्रीम कोर्ट से लिया, या न आपके सरकार से लिया। अब ढांचा तो समाप्त हो गया, अब सवाल मंदिर का रूप है, तो इस देश की जनता को इकट्ठा होकर के मंदिर बनाना चाहिए। उसको कोर्ट और की परमिशन और सरकार के सहयोग की आवश्यकता नहीं महसूस करना चाहिए, क्योंकि जब ढाहा तो किसी की परमिशन की आवश्यकता नहीं पड़ी। मगर इस स्थिति को लिंगर होते हुए देखा जा रहा है। मैंने तो विश्व हिंदू परिषद से इस देश की जान जनता से निवेदन करता हूँ, आह्वान करता हूँ कि आप आइए, मंदिर बनाइए, शुरुआत कीजिए। मंदिर बनाने में कोई रुकावट डालने नहीं जा रहा है। यह बीजेपी की सरकार है केंद्र में और प्रांत में। मंदिर बनाने के वक्त गोली नहीं चलेगी, इतना मैं विश्वास दिलाता हूँ। जनता आए मंदिर बनाए, जैसे विवादित ढांचा को डैमेज किया। ये तो रहा सवाल मंदिर बनाने की प्रक्रिया। दूसरी बात, मैं एक दिन गए थे, देखा रामलला जो है उस तिरपाल में सिकुड़े हुए हैं, उनको ठंड लगा होगा, बरसात होती होगी, पानी गिरता होगा। भारत सरकार पूरे देश में गरीबों को छत मुहैया कर रही है प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत। तो मैंने सोचा हूँ कि कल दिल्ली जाएंगे और एक अयोध्या के डीएम को पत्र लिखेंगे कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत एक रामलला को आवास मुहैया कराई जाए।
सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को भी लिखेंगे कि आप अयोध्या के डीएम को आदेश करें कि प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत एक रामलला को आवास मुहैया कराएं ताकि सर्दी बरसात यानी सारे परेशानियों से उनको बचाया जा सके। ऐसा मेरा सोच है।
आप कह रहे हैं कि जनता का वो आह्वान कर रहे हो आप, आपकी क्या भूमिका होगी? आप बीजेपी के सांसद हो, बीजेपी नेतृत्व से आपने इस राम मंदिर निर्माण को लेकर जो आप बयान दे रहे हो, इस पर कोई आपने चर्चा की?
एक दिन संसदीय दल की बैठक हुई थी, उसमें मैंने इस प्रस्ताव को, जिसका अध्यक्षता गृह मंत्री जी कर रहे थे, मैंने राम मंदिर बनाने की बात कहा, या सरकार कानून बनाए। गृह मंत्री जी ने कहा कि मंदिर सभी लोग चाहते हैं कि बने, बाकी अभी धैर्य रखने की ज़रूरत है। तो बात समाप्त हो गई वहाँ, क्योंकि अपना प्रयास चल रहा है। मंदिर अगर सरकार न बनवाए, सुप्रीम कोर्ट न बनवाए, तो क्या मंदिर नहीं बनेगा? क्यों नहीं बनेगा? जब इस देश के सौ करोड़ हिंदुओं के आस्था से जुड़ा हुआ है, इस देश में बहुमत जनता, ये बहुमत की सरकार है, जनतंत्र में बहुमत की बात मानी जाती है, ये तो जनता बहुमत की आस्था का सवाल है। मंदिर तो बनना ही चाहिए, मंदिर बनेगा ही। ऐसा
कार सेवा का नेतृत्व आप करोगे क्या, जो आपने कहा कि जनता का आह्वान कर रहे हो?
जनता कहेगी तो मैं करूँगा, एकदम करेंगे। जनता कहेगी तो हम ईंट पत्थर रखूँगा, एकदम करेंगे, एकदम करेंगे। हाँ।
तो ये बीजेपी के सांसद हरिनारायण राजभर थे, जिनका कहना है कि राम मंदिर निर्माण के लिए जनता का वो आह्वान करते हैं, कार सेवा करें और ज़रूरत पड़ी तो वह भी आगे आकर मंदिर निर्माण के लिए ईंट और पत्थर रखने का भी काम करेंगे। धीरज त्रिपाठी, ईटीवी, लखनऊ।